हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत करती हूँ आप सबका आपकी अपनी क्लास में। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे पाठ नौ, भोलू की भूल। प्यारे बच्चों, इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे किस प्रकार भोलू नाम के एक कौवे ने मोर पंख लगाकर खुद को मोर समझना शुरू कर दिया। आइए बच्चों, भोलू कौवे के बारे में इस चैप्टर को पढ़ते हैं। पाठ नौ, भोलू की भूल। प्यारे बच्चों, इस चित्र को ध्यान से देखिए, आपको इसमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है? यस, ये एक बगीचे का चित्र है। इसमें पेड़, पौधे और फूल लगे हैं। एक कौवा है और उसने मोर पंख लगाए हुए हैं। बच्चों, अब आप सोच रहे होंगे कि एक कौवा मोर पंख लगा कैसे हो सकता है। आइए बच्चों, इसी सवाल का जवाब पाने के लिए हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं। एक हरा भरा बाग था। बच्चे प्रतिदिन बाग में खेलने जाते थे। वहां दिखने वाले पशु पक्षियों को वे प्यार से किसी न किसी नाम से पुकारते थे। एक दिन अचानक बच्चों की नज़र एक मोर पर पड़ी जो अपने पंख फैलाकर नाच रहा था। नाचते हुए उसका एक पंख टूटकर गिर गया। पास ही पेड़ पर एक कौवा बैठा था, जिसे बच्चे भोलू कहकर बुलाते थे। भोलू को मोर का नाच बहुत अच्छा लगा। बच्चों, इस चैप्टर में हमें बताया गया है कि एक हरा भरा बाग था जहां बच्चे रोज खेलते थे। वहां जो पशु पक्षी थे, बच्चे उनको किसी न किसी नाम से पुकारते थे। बच्चों ने देखा कि एक मोर नाच रहा था अपने पंख फैलाकर। नाचते हुए एक पंख टूटकर गिर गया। पास ही पेड़ पर भोलू कौवा बैठा था, उसे मोर का नाच बहुत अच्छा लगा। मोर नाचकर वहां से चला गया। मोर तो नाचकर वहां से गया, भोलू पेड़ से नीचे आया, उसने मोर का पंख उठा लिया। रंग बिरंगे पंख पर एक छोटा सा चाँद भी था। मोर का पंख लगाकर भोलू सोचने लगा, आहा, मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ, मैं तो मोर बन गया। प्यारे बच्चों, मोर तो यहाँ से नाच कर चला गया। उसके बाद भोलू कौवे ने क्या किया, वो पेड़ से उतरा, उसने मोर का पंख उठाया और रंग बिरंगे पंख पर एक छोटा सा चाँद, ये होते हैं ना मोर पंखों पर छोटे छोटे चाँद होते हैं, ये भी था। और मोर का पंख लगाकर भोलू कौवा सोचने लगा, मैं कितना सुंदर लग रहा हूँ, मैं तो मोर बन गया। वह गाने व नाचने लगा, कोई कहे ना मुझको कौवा, मैं हूँ मोर, मैं हूँ मोर। कौवा नाचकर और गाकर क्या कहने लगा कि मुझको कोई कौवा ना कहे, मैं मोर हूँ, मैं हूँ मोर, मैं हूँ मोर। भोलू घूमने निकला, उसके साथी कौवों ने उसे बुलाया, पर वह उनके पास नहीं गया और बोला, मैं कौवा नहीं हूँ, मैं मोर हूँ। पंख लगाकर भोलू भोलू ने क्या किया, बाहर घूमने गया और उसके साथी जो कौवे थे उन्होंने उसे बुलाया, पर वह नहीं गया और बोला कि मैं कौवा नहीं हूँ, मैं तो मोर हूँ। यह सुनकर सभी कौवे उस पर हंसने लगे। फिर भोलू मोरों के पास पहुंचा। मोर उसे देखकर बोले, मोर नहीं तुम कौवे हो, यहाँ से जाओ, यहाँ से जाओ। बच्चों, जब सभी कौवे उस पर हंसने लगे भोलू कौवे पर, तो वह मोरों के पास पहुंचा और मोर क्या कहने लगे, तुम मोर नहीं कौवे हो और यहाँ से चले जाओ। भोलू ने पंख दिखाते हुए कहा, मैं मोर हूँ। उसकी बात सुनकर मोर हंस पड़े, क्योंकि भोलू ने मोर पंख लगाए हुए थे, तो वो मोरों से कहता है मैं तो मोर हूँ, तो सभी मोर उसकी बात सुनकर हंस पड़ते हैं। मोरों ने उसे चोंच मारकर भगा दिया। भोलू बहुत दुखी हुआ। मोरों ने चोंच मार के उसे भगाया और वह बहुत ही दुखी हो गया। कौन? भोलू कौवा। वह अपने मित्रों के पास गया, उन्होंने भी उसे चोंच मारकर भगा दिया। अब भोलू कौवा अपने मित्रों के पास गया, कौवों के पास, तो उन्होंने भी चोंच मारकर भगा दिया। हारकर भोलू ने पंख निकालकर फेंक दिया।
अब भोलू ने क्या किया? हार कर पंख निकालकर फेंक दिए। फिर वह कौवों से बोला, मुझे माफ कर दो, मैं मोर नहीं हूं। भोलू कौवे ने पंख निकालकर फेंक दिए और अपने मित्रों से बोला, मुझे माफ कर दो, मैं मोर नहीं हूं, मैं तो तुम्हारा मित्र कौवा हूं। सब कौवों ने कहा, फिर कभी अपने साथियों को छोड़कर मत जाना। भोलू कौवे ने अपने मित्रों से कहा, मैं मोर नहीं हूं, मैं तो तुम्हारा मित्र कौवा ही हूं। तो सभी कौवों ने कहा कि अब फिर कभी अपने साथियों को छोड़कर मत जाना। इस चित्र में देखिए बच्चों, भोलू कौवे ने मोर पंख लगा रखे हैं और उसके जो मित्र कौवे हैं वो उसे चोंच मारकर भगा रहे हैं। और बाद में भोलू कौवे ने अपने मोर पंख निकालकर फेंक दिए और कौवों से माफी मांगी कि मैं मोर नहीं हूँ, तुम्हारा ही मित्र हूँ। तो सभी कौवों ने उसे माफ कर दिया। बच्चों, हमें इस पाठ से यह शिक्षा मिलती है कि हम जैसे हैं वैसे ही अच्छे हैं, हमें दूसरों की नकल नहीं करनी चाहिए। प्यारे बच्चों, आप भी इस चैप्टर को अपनी बुक में पढ़िए। जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching.